नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश, आपके नाम बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। साथ ही आज के उपाय में होगा आपके लिए बहुत ही खास उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं कार्यक्रम आज का। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 15 सितंबर 2023 दिन शुक्रवार, भाद्रपद मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, अमावस्या तिथि रहेगी सुबह सात बजकर नौ मिनट तक, फिर प्रतिपदा तिथि शुरू हो जाएगी। उत्तरा फागुनी नक्षत्र है। चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे सुबह ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट तक, फिर कन्या राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य सिंह राशि में विराजमान है। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक। राहु काल का समय होगा सुबह दस बजकर चौवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सोलह मिनट तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा। चलिए शुरू करते हैं आज का राशि चक्र, आज का राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वालों को आज भाग्य का साथ मिलेगा। अपने काम तेजी से करें तो अच्छा रहेगा, आपको सफलता की प्राप्ति होगी। करियर में उन्नति के अवसर मिलेंगे। कुछ नया सीखने के लिए समय अनुकूल है। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृष राशि, प्रोफेशन के क्षेत्र में स्थिति मजबूत होगी। आपका सम्मान बढ़ेगा। आपकी मेहनत का अच्छा फल प्राप्त होगा। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। यात्रा से लाभ का योग है। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, लक्ष्मी जी की आरती करें। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए धन लाभ का योग बन रहा है। आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। भाग्य का साथ मिथुन राशि वालों को मिलेगा। अपना हर काम धैर्य से करने का दिन है। धार्मिक कार्यों में मन लगेगा। शुभ रंग भूरा। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। कर्क राशि, प्रेम संबंधों में कर्क राशि वालों को सफलता की प्राप्ति होगी।
कर्ज लेकर कोई भी काम आप ना करें। सकारात्मक सोच के साथ कार्य करने से लाभ होगा। लंबी दूरी की यात्रा से आज कर्क राशि वाले अवश्य बचें। अपने खर्चों को कंट्रोल में रखें ताकि आपका बजट ना बिगड़ने पाए। शुभ रंग सफेद। उपाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का कर्क राशि वाले 108 बार जाप करें तो आपके लिए आज बहुत शुभ होगा। सिंह राशि। सिंह राशि वालों को परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। विदेश से संबंधित काम में सफलता प्राप्त होगी। रोजगार के नए साधन बनेंगे। रिश्तों को मजबूत करने के लिए और प्रयास करने की आवश्यकता है। अपने समय का सिंह राशि वाले अच्छे तरीके से उपयोग करें। शुभ रंग मरून। मरून कलर का आज उपयोग करेंगे तो लक आपका और बढ़ेगा। अपने दिन को शुभ बनाने के लिए दुर्गा जी की आरती करें तो आपका दिन अच्छा बीतेगा। कन्या राशि, परिवार में सुख बढ़ेगा। धन लाभ का योग आपके लिए बन रहा है। व्यापार में आ रही रुकावटें दूर होंगी। करियर को आगे बढ़ाने के अवसर आपको मिलेंगे। सरकार से संबंधित काम बनेंगे। शुभ रंग हरा। हरे रंग का आप प्रयोग करेंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। अपने दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो मां लक्ष्मी को इत्र अर्पित करें। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम आपको बताते हैं। जब भी आप सवाल भेजें तो पूरी बर्थ डिटेल अवश्य लिखिएगा ताकि आपकी कुंडली बना करके सवाल का जवाब दिया जा सके। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है यश। यश की डेट ऑफ बर्थ है 20 जनवरी 2004, शाम को 7 बजे दिल्ली का जन्म है। इनका सवाल ये है कि पहले पढ़ाई में बहुत अच्छे थे लेकिन आजकल पढ़ाई में इनका मन नहीं लग रहा है, तो ये क्या करें? देखिए, यश जी की जो डिटेल आपने बताई है उस आधार पर कुंडली तैयार है। ये इनके घर वालों ने सवाल पूछा है। इनकी कर्क लग्न की कुंडली है और धनु राशि है। यश का जन्म पूर्व आषाढ़ा नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है।
इस समय चंद्रमा की महादशा चल रही है जो अप्रैल 2023 से शुरू हुई है और ये अप्रैल 2033 तक चलेगी। और चंद्रमा की महादशा में चंद्रमा की ही अंतर्दशा चल रही है जो अप्रैल 2023 से जनवरी 2024 तक चलेगी। आइए पहले आपको कुंडली में बताते हैं। देखिए, जहां ये चार नंबर लिखा हुआ है ये है कर्क लग्न, और कर्क लग्न का स्वामी चंद्रमा ये छठे घर में बैठा है 17 डिग्री का 12 डिग्री के बुध के साथ। पांचवें घर का स्वामी है, दूसरे घर का स्वामी है सूर्य, ये जहां पांच नंबर की राशि लिखी हुई है यहाँ का स्वामी है सूर्य, और ये शनि की राशि में सातवें घर में बैठा है। और पांचवें घर का स्वामी है मंगल, और ये भाग्य स्थान में 27 डिग्री का बैठा है। दूसरे घर में शनि की तीसरी दृष्टि पड़ रही है। देखिए, चंद्रमा जब भी कुंडली में छठे घर, आठवें घर या बारहवें घर में बैठा होता है तो कई बार जो है मन परेशान रहता है, मन विचलित रहता है, मन एकाग्र नहीं हो पाता है। ऐसी स्थिति देखने को मिली है। तो इनकी कुंडली में चंद्रमा छठे घर में बैठा है, यश की कुंडली में, और इस समय चंद्रमा की महादशा चल रही है और चंद्रमा की ही अंतर्दशा चल रही है। ये जनवरी 2024 तक चलेगी। जनवरी 2024 के बाद जब चंद्रमा में मंगल की अंतर्दशा आएगी तो उसके बाद थोड़ा सा जो पढ़ाई में मन है वो लगने लगेगा। उतना अच्छा नहीं लगेगा जितना पहले लगता था, आप बता रहे थे, उतना अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन थोड़ा सा मन पढ़ने में लगने लगेगा। जैसा आपने लिखा है उस स्थिति में सुधार होने लगेगा। उपाय क्या करें जिससे ज़्यादा सुधार हो, पढ़ाई में मन लगे, क्योंकि पढ़ना तो ज़रूरी है ना। तो उसके लिए क्या उपाय करना है? सबसे सरल उपाय है भगवान शिव की पूजा करना, क्योंकि चंद्रमा को भगवान शिव ने अपने मस्तक में धारण किया था। तो जो लोग भगवान शिव का पूजन करते हैं, चंद्रमा से संबंधित अगर कोई परेशानी हो वो अवश्य दूर हो जाती है। तो भोलेनाथ की पूजा कैसे करेंगे? जल चढ़ाइए शिव जी को, रोज सुबह स्नान करके जल चढ़ाएं, बेलपत्र अर्पित करें, भोलेनाथ की आरती कर लें और नमः शिवाय नमः शिवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करें। भगवान शिव से प्रार्थना करें कि पढ़ाई में मन लगने लगे, अच्छे नंबर आए, जैसे भी आपके मन में भाव आते हैं भगवान शिव से निवेदन करिए। ये प्रतिदिन करना शुरू करिए, धीरे धीरे धैर्य बढ़ेगा, एकाग्रता बढ़ेगी और पढ़ाई में मन भी लगेगा, अच्छे नंबर भी आएंगे। तो एक ये सरल उपाय करना है। दूसरा, सोमवार के दिन किसी गरीब को दूध का दान करें। कम से कम एक किलो दूध किसी गरीब को हर सोमवार के दिन दान कर दें तो बहुत हद तक परेशानी कंट्रोल में आ जाएगी।
तो आज अगर आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात तुला राशि की। मित्रों की मदद से तुला राशि वालों के काम बनेंगे। प्रतियोगिता के क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। आपके खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है। किसी को पैसा उधार ना दें। सेहत के मामले में लापरवाही ना करें। अपनी सेहत का ख्याल रखें, अपना खान पान ठीक रखें। शुभ रंग सफेद। उपाय, मां लक्ष्मी की आरती करें। वृश्चिक राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ का योग वृश्चिक राशि वालों के लिए बन रहा है। आपकी नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। मन की चिंता दूर होगी। धार्मिक कार्यों में मन लगेगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, चींटियों को आटा और गुड़ मिलाकर खिलाएं तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। धनु राशि, करियर के क्षेत्र में सफलता की योग बन रहे हैं। आपका सम्मान बढ़ेगा। धन की प्राप्ति होगी। अहंकार से बचना होगा। आलस्य की वजह से काम ना छोड़ें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, मां लक्ष्मी की आरती करें। मकर राशि, खर्चों में बढ़ोतरी हो सकती है। अपने बजट का ध्यान रखिएगा, अपने खर्चों को कंट्रोल करें। सेहत को लेकर सावधान रहने की आवश्यकता है। राजनीति से जुड़े हुए लोगों से फायदा मिलेगा। अपने विचारों को बार-बार बदलने से बचें। अपने लक्ष्य पर ध्यान लगाकर काम करें। शुभ रंग भूरा, ब्राउन कलर का उपयोग करेंगे तो लक आपका बढ़ेगा। उपाय, दुर्गा चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए धन की प्राप्ति का योग बन रहा है। वाणी में मधुरता रखने से लाभ होगा। लोग आपकी बात मानेंगे। प्रॉपर्टी खरीदने की योजना बनेगी। सुख के साधनों की वृद्धि होगी। शुभ रंग आसमानी। उपाय, लक्ष्मी जी को गुलाब का पुष्प अर्पित करें।
मीन राशि, कार्य क्षेत्र में आज व्यस्त रहेंगे। आपके काम की तारीफ होगी। अचानक धन की प्राप्ति का योग है। जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, लक्ष्मी जी की आरती करें। अब वक्त है आज के उपाय का। यदि क्रोध बहुत ज्यादा आता है तो ये उपाय करिए। क्या करना है? सुबह जल्दी उठिए, स्नान करिए, स्वच्छ वस्त्र धारण करें और भगवान शिव के मंदिर जाएं। भोलेनाथ को जल अर्पित करें और वहीं बैठकर रुद्राक्ष की माला से ग्यारह माला नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। भगवान शिव की आरती करें और भोलेनाथ से क्रोध को शांत करने की प्रार्थना करें। ये उपाय प्रतिदिन करना शुरू करिए। भोलेनाथ की कृपा से क्रोध कंट्रोल में रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।